जय मसीह की आप सभी को। आज के एपिसोड में आप सबका स्वागत है। हमें आशा है कि पास्टर आशिमा जेम्स बत्रा जी के मैसेजेस को सुनकर आप बहुत कुछ सीख रहे होंगे। आपके मैसेजेस और फीडबैक सुनकर हमें खुशी हुई। यदि आपकी कोई भी Prayer Request है तो आप nine eight one zero five eight five double zero three इस नंबर पर हमें Whatsapp या एसएमएस कर सकते हैं। पास्टर आशिमा जी से और अच्छी बातें सीखने के लिए आप हमारे Youtube चैनल पर जाकर देख सकते हैं। हमारे Youtube चैनल का नाम है रेडियंस ऑफ क्राइस्ट चर्च, जिसका क्यूआर कोड आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। तो आइए सुनते हैं पास्टर आशिमा जी को।
जय मसीह दोस्तों, जय मसीह भाई बहनों, हमारी आंटी और अंकल, आप लोग कैसे हैं? मैं जानती हूँ आप जब इस चैनल पे हैं, परमेश्वर आपको बहुत ब्लेस कर रहे हैं। आपका मन है आप अपना टाइम दें और परमेश्वर को वचन को लगातार सुनें। और मैं जानती हूँ जितना हम प्रभु का वचन सुनेंगे हमारी जिंदगी खूबसूरत होती जाएगी, क्योंकि वचन ही हमें एक आकृति देता है, एक शेप देता है, बुरी चीजें निकाल देता है, अच्छी चीजें उभर के आती हैं। तो धन्यवाद कि आप फिर से इस प्रोग्राम में जुड़े हैं। आइए हम लोग अपनी आंखें बंद करें। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, हम आपका धन्यवाद करते हैं इस सुंदर मौके के लिए कि भाई बहन और मैं मिल करके इस कीमती समय में आपका वचन सुनेंगे। हमसे बात करिए। पवित्र आत्मा जी समय आपको देते हैं, आपके मन में जो भी बातें इन भाई बहनों से कहने के लिए, उनको उभारिए, उन्हें बाहर लेके आइए और आज मेरे भाई बहनों के दिलों को छुइए और इनकी जिंदगी को बदल दीजिए, यीशु के नाम से, आमीन। पीपल ऑफ गॉड, हमने पिछली दफा बात करी थी, आपकी एक कीमत है और आप ना बार-बार भूल जाते हैं। परमेश्वर के लिए आप बहुमूल्य हैं। हमने देखा था एक कुरिन्थियों उसका छठा अध्याय और बीसवीं आयत ए एम पी ट्रांसलेशन से, और वहां लिखा था you were bought with a price, you were actually purchased with the precious blood of Jesus Christ. आपको कीमत देकर के खरीदा गया है, आपको वास्तव में यीशु के अनमोल खून से खरीदा गया है और यीशु ने आपको अपना बना लिया है। आप समझ रहे हैं कुछ प्रभु का वचन क्या कह रहा है? आप कीमती हैं और आपकी कीमत यीशु मसीह का लहू है और आपको यीशु मसीह ने अपने लहू के बलिदान के द्वारा, अपने लहू की कीमत के द्वारा खरीद लिया, अपना बना लिया, अपना छोटा भाई बना लिया। और आप और मैं यीशु मसीह के साथ परमेश्वर के वारिस हैं। जो भी परमेश्वर का है वो सब के वारिस, पहले यीशु मसीह, फिर उनके साथ बराबर से आप और मैं हैं। हमारी कीमत बहुत ज्यादा है और मैं चाहती हूँ आज आप अपने आप को इन आंखों से देखें। आपको पता है, परमेश्वर हमसे इतना प्रेम करते हैं कि वो हमारी इज्जत, हमारी गरिमा को रिटर्न करने के लिए कुछ भी करेंगे। जब मनुष्य जाति पाप में फंसा हुआ था, परमेश्वर ने अपने बेटे को भेजा ताकि उनका बेटा लोगों को सिर्फ बचाए ही ना, उनकी इज्जत उन्हें वापस मिले। हम देखते हैं कि यीशु मसीह जब दुनिया में थे उन्होंने क्या-क्या किया। जब हम लूका उसका पाँच का पंद्रह पढ़ते तो वहां लिखा है, परंतु यीशु मसीह की चर्चा दूर तक फैलती गई, बड़ी भीड़ उसे सुनने और अपनी बीमारियों से चंगा होने के लिए इकट्ठी होती थी। तो यीशु मसीह ने लोगों को चंगा किया। अगर कोई रास्ते में बीमार जा रहा है जो कई दिनों से चल नहीं सकता था, तो लोग उसे क्या कहते थे? ए लंगड़े। उसका नाम भूल गए और उसे लंगड़ा बोल रहे हैं। कितना दिल को चोट लगता होगा लोगों को। लेकिन परमेश्वर यीशु जब उसको ठीक कर देते थे तो कोई उसे लंगड़ा कह सकता था, उसको उसके नाम से बुलाया जाता ना। ऐसी एक कहानी है जो हमारे साथ हुई। जब कुछ साल पहले हम एक गांव में गए, हम सामने बैठ करके प्रचार कर रहे थे। एक अजीब सा देखने वाला लड़का, लंबे लंबे बाल, अब आंखें फटी फटी, दाढ़ी मूछ लंबी, अजीब से कपड़े पहने हुए, मिट्टी लगी हुई, अपना होश नहीं, और उसको कुछ लोगों ने बिठाया हमारे सामने। हमने सिर्फ छोटी मोटी जो बातें थी, जो बाइबल की बड़ी बड़ी बातें, हमने सिर्फ बताया कि यीशु मसीह क्या करते हैं, और कोई पाँच दस मिनट या बीस मिनट हमने प्रभु यीशु मसीह के कामों के बारे में प्रचार करा। हमने उन्हें बताया कि यीशु मसीह कितने प्यारे हैं, पिता परमेश्वर कितना प्यार करते हैं, और एक साधारण सी प्रार्थना करी, मीटिंग को खत्म करा और लोगों से कहा अपने आप को जांचिए। और परमेश्वर यीशु मसीह का आत्मा उसने अपना काम किया। जैसे बाइबल कहती है मैं तुम्हारे साथ हूँ, और पार्टनरशिप है हर काम की। और इस लड़के को हमारे सामने लेकर आए और बताया, और गांव वाले सब इसको पागल कहते हैं। तो बुरा तो हमें लगा, लेकिन हमने उसके लिए प्रेयर कर दी। वो इस दिमाग में तो नहीं था कि वो हमारी बातों को समझे। और उसके बाद अगले दिन सुबह हमें दूसरे गांव जाना था, तो हमने इस गांव वालों को बता दिया था कि अगले दिन हम गांव जाएंगे तो सुबह सुबह मीटिंग कर लेंगे आपके खेतों में जाने से पहले। तो तड़के सुबह सुबह हम अपनी मीटिंग कर रहे थे, तो एक बहुत ही अच्छा सा दिखने वाला लड़का, प्यारा सा, आ, हमारे सामने आके बैठ गया, बहुत मुस्कुरा रहा था। हमने कहा पता नहीं कौन मुस्कुरा रहा है, जाना पहचाना सा तो लग रहा है, जैसे कि हमने इसे कभी पहले देखा होगा। खैर हमने प्रचार किया और बाइबल से पढ़ के सुनाया, तसल्ली पाई उन्होंने, और उन्होंने, अ, खुल करके कहा यीशु ही प्रभु हैं। और फिर ये लड़का हमारे सामने आया और आके खड़ा हो गया, और हम थोड़े हैरान थे, हमें लग तो रहा था कि हम इसे जानते हैं। तो पता चला कि ये लड़का वही लड़का था जो कल आया था, जिसको कल तक पागल कहा जा रहा था, और वो बहुत नॉर्मली बात कर रहा था। उसने हमें नमस्ते करी, हमसे प्यार से बात करी और अच्छी अच्छी बातें करने लगा। और एक दिन में एक काया पलट आ गया। तब हमने सबको कहा, देखो यीशु मसीह जिन लोगों का नाम पागल पड़ गया, लंगड़ा पड़ गया, झगड़ालू पड़ गया, उनको बदलने आए हैं और वो इसकी इज्जत वापस लौटाएंगे। फिर पता चला वो एक इंजीनियर था, एक बहुत बड़ी कंपनी में काम करता था। और तब हमने सबको बोला, अब ऐसा नहीं बोलना है कि ये पागल है, हम सब इसको इसका नाम लेके बुलाएंगे या इसे इज्जत से बोलेंगे, इसको इज्जत नवाजेंगे, इंजीनियर साहब। और सब लोगों ने उसको इंजीनियर बोलना शुरू किया। हम लोग तो चले गए, लेकिन बाद में खबर मिली वो लड़का बहुत अच्छे से अपने पिता माता के साथ कोऑपरेट कर रहा था, काम कर रहा था, खेतों में भी जाता था। हमें बड़ी हैरानी हुई कि हम शहर वाले, हम शहर में काम करने वाले, प्रभु हमें गांव में लेकर गया, कई घंटों का सफर था, सिर्फ एक लड़के के लिए, उसकी इज्जत को बरकरार करने के लिए। अगर ये यीशु मसीह शहर से हमको लेकर के जा सकते हैं, उस एक इंसान को जिसको लोग पागल कह रहे थे, उसकी इज्जत बरकरार करने के लिए, तो क्या यीशु मसीह आपकी इज्जत सबके सामने ऊंची करने के लिए कुछ ना करेंगे? आप हिम्मत क्यों हार गए हैं? भरोसा कीजिए, आप हिम्मत रखिए। जिस यीशु मसीह ने उस लड़के की इज्जत को संवारा, और परमेश्वर ने ये नहीं देखा कि हम कौन हैं, वो बस हमें ले गए। उन्हें भरोसा था परमेश्वर को कि मैं इन लोगों पे भरोसा कर सकता हूँ, ये मेरे इस बेटे की इज्जत को वापस लेके आएंगे। तो आज आप भरोसा करिए, ये जो संदेश प्रभु ने मुझे दिया है, ये जो आप सुन रहे हैं, आज आपकी इज्जत को फिर से वापस लाना चाहते हैं। बस इस संदेश पे भरोसा कीजिए, आप इज्जत के काबिल हैं। अगर आप अपनी जिंदगी को बदलेंगे, आप अपने चाल चलन को बदलेंगे, आप गलत कामों को करना बंद करेंगे और आप प्रभु यीशु मसीह के पीछे दीनता से चलेंगे, इज्जत लौटाना परमेश्वर का काम है। इस लड़के, उसने ना हमें फोन करा, ना लिखा, उसने हमें कुछ नहीं कहा, उसने हमें नहीं बुलाया, और तब भी परमेश्वर हमें ले गए। आपको कुछ नहीं पता, आपने किसी को कॉल नहीं करा, लेकिन आज जब ये संदेश सुन रहे हैं, जो वो उस जो आज इंजीनियर साहब कहलाया जाता है, तो वो आपके लिए भी करेंगे। आपको किसी को फोन कॉल करने की जरूरत नहीं है, प्रभु खुद आपके घर चल के आएंगे और आपको चमत्कार देंगे। आपकी कीमत है, आपको यीशु मसीह ने अपने कीमती लहू से खरीदा है और आप उनके हैं, आप उनके साथ जुड़ चुके हैं। और जो इज्जत यीशु मसीह की है संसार में, वही इज्जत आपकी भी है। अपनी नजर बदलो अपने बारे में, अपना नजरिया बदलो अपने बारे में। आप कीमती हैं, आप कीमती हैं, बोलिए मेरे साथ, मैं कीमती हूँ, मैं परमेश्वर का बेटा हूँ, मैं परमेश्वर की बेटी हूँ। जब मनुष्य जाति बर्बाद हो रही थी और कुछ भी नहीं जानती थी, तब परमेश्वर ने यीशु मसीह को भेजा। तो मेरे लिए प्रभु अपने बेटे को और उनके शागिर्दों को, उनके पास्टर्स को मेरे पास भेजेंगे और आज भेजा है ताकि मेरी जिंदगी बदल जाए, मेरी सोच बदल जाए, मेरा सब कुछ बदल जाए, क्योंकि मैं कीमती हूँ। आमीन। और आपको ये बात समझ में आ गई ना, किसी भी चीज की कीमत कैसे हम आंकते हैं। अगर हम कहते हैं कि ये जो ग्लास है इसकी क्या कीमत है, पता कैसे चलेगा कितना दिया था आपने, आपने कितने पैसे दिए थे इसके लिए, उसी से पता चलेगा। तो याद रखिए, आपको खरीदने के लिए एक बेशकीमत तोहफा दिया गया, यीशु का लहू, जो कि बहुत दर्दनाक था, और अब आप बहुत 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 कीमती हैं। एक बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी मैं आपको बताने जा रही हूँ। एक सड़क पे एक आर्टिस्ट बैठा था, पेंटिंग करता था, ड्राइंग करता था। तो उसने, वो एक जगह बैठा हुआ था और ड्रॉ कर रहा था पेंसिल से। सामने उसके उस पार सड़क पे एक गरीब आदमी बैठा था, बिल्कुल अजीब कपड़ों में, उसकी दाढ़ी बढ़ी हुई थी, गंदा सा दिख रहा था, वो बस भीख मांग रहा था। तो ये पेंटर जो था थोड़ा पास हुआ उसके और उसने ड्राइंग करना शुरू करा और उसने ऐसे ऊपर करके देखा और फिर नीचे देखा, उस उस गरीब को देखा, उस उस भिखारी को देखा और उसने कहा अगर यीशु मसीह की ज्योति इसके अंदर चमके तो ये कैसे दिखेगा। तो उसने उसको बनाना शुरू करा अपनी पेंसिल से और जो उसके अंदर प्रेरणा आई उसके अनुसार बनाना शुरू करा। थोड़ी देर में आ, भिखारी ने देखा ये क्या कर रहा है, मेरी तरफ देखता है और फिर कुछ करता रहता है, मैं भी जाके देखता हूँ। वो उठा और इस पेंटर के पास आया, आर्टिस्ट था उसके पास आया। उसने कहा बड़ी देर से मैं देख रहा हूँ, तुम मुझको देखते हो फिर कागज को देखते हो, तुम क्या कर रहे हो? उसने कहा मैंने तुम्हारी तस्वीर बनाई है। तो मेरी तस्वीर बनाई है, दिखाओ। तो आर्टिस्ट ने उसको उसकी तस्वीर दिखाई, वो दंग रह गया। वो तो उसमें एक लखपति करोड़पति आदमी दिख रहा था, चेहरा वही था, उसके चेहरे पे एक नूर था, वो एक रुतबा दिख रहा था, उसकी आंखों में आनंद की किरणें और आशा और एक उत्साह दिख रहा था, एक प्रेरणा दिख रही थी। उसने कहा ये तो मैं नहीं हूं। कहता ये ही हो आप, अगर प्रभु के साथ चलोगे और अपनी कीमत जानोगे तो ऐसे दिखोगे। वो भिखारी इतना खुश हो गया, अगर तुम्हारे को मेरे अंदर ये दिखता है स्वर्ग के अनुसार मैं ऐसा हूं, तो आज के बाद मैं ऐसा ही दिखूंगा, मैं इसी तस्वीर के अनुसार दिखूंगा। तुम मुझे तस्वीर दे दो, मैं इसके अनुसार अब अलाइन करने की, एक बनने की कोशिश करूंगा। क्या आज आप परमेश्वर की पिक्चर के साथ अलाइन करने के लिए तैयार हैं?
आपको वैसा ही बनना होगा जो पिक्चर गॉड ने आपके लिए बना छोड़ी है। अगर परमेश्वर के हाथों ने आपको बनाया है, परमेश्वर ने अपने जैसा बनाया है, तो उनका अंश है आप, परमेश्वर का हिस्सा है। क्या परमेश्वर का कोई हिस्सा दुखी हो सकता है? हमेशा दुखी, हमेशा बोझ से दबा हुआ, हमेशा परेशान, हमेशा बीमार। क्या परमेश्वर बीमार है? नहीं। आपको अपने आंखों की पिक्चर बदलनी है। आपको देखना है मेरे पिता परमेश्वर हैं, मेरी माता परमेश्वर हैं, और दुनिया के माता पिता भी हैं, उनका तो हमें आदर करना है। लेकिन अगर परमेश्वर हमारे माता पिता हैं तो हमारी चाल क्या होगी, हमारे कपड़े कैसे होंगे, हमारा कॉन्फिडेंस कैसा होगा, हमारा उठना बैठना कैसा होगा। आप समझ रहे हैं? और हम बहुत से चमत्कार देख पाएंगे, कर पाएंगे। हमारे परमेश्वर ना चमत्कार करने वाले हैं, जो चमत्कार वो करते हैं वो हम देख पाएंगे। हमें बस समझना है कि हम कौन हैं, और जब समझ जाएंगे ना, हमें उसे ग्रहण करना है कि हम कौन हैं। चलो अब आपको समझ में आ गया, समझ में आ गया कि आप कौन हैं। आप कहेंगे हाँ, जो पास्टर जी कह रहे हैं मुझे तो समझ में आ रहा है, लेकिन इसे ग्रहण कौन करेगा? मानना भी तो पड़ेगा ना। तो बोलिए मेरे साथ, आज के बाद मैं अपने बारे में अच्छी अच्छी बातें बोलूंगा, अच्छी सोच रखूंगा, पॉजिटिव थॉट रखूंगा और छोटी सोच नहीं रखूंगा, मुस्कुराता रहूंगा, क्योंकि मेरे पिता परमेश्वर मुस्कुरा रहे हैं तो मैं क्यों दुखी रहूं? आमीन। मैं आपके लिए इफिसियों 2:10 टीपीटी ट्रांसलेशन का हिंदी अनुवाद पढ़ना चाहूंगी। हम परमेश्वर की कविता बन गए हैं, एक पुनर्निर्मित लोग जो उस नियति को पूरा करेंगे जो उन्होंने हम में से प्रत्येक को दी है, क्योंकि हम यीशु अभिषिक्त व्यक्ति से जुड़े हुए हैं। आमीन। भजन संहिता उसका 8वां अध्याय 5 और 6 में लिखा है, किंतु तेरे लिए मनुष्य महत्वपूर्ण है, तूने मनुष्य को ईश्वर के प्रतिरूप बनाया है और उसके सिर पर महिमा और सम्मान का मुकुट रखा है। तूने अपनी सृष्टि का जो कुछ भी तूने रचा, लोगों को उसका अधिकारी बनाया है। आमीन। तो आपको परमेश्वर के प्रतिरूप बनाया गया है। और इंग्लिश वर्जन में लिखा है a little lower than angels, और हिब्रू ट्रांसलेशन में लिखा है a little lower than God. तो आप और मैं परमेश्वर के स्वरूप में बनाए गए, हमें क्राउन किया गया है परमेश्वर की ग्लोरी से आदर के लिए। तो अपना आदर करना शुरू कर दें आज से, ठीक है? बोलिए मेरे साथ, मैं अपनी कीमत समझता हूं जो परमेश्वर ने मुझ पे डाली है। मैं यीशु मसीह के साथ जुड़ा हुआ हूं, यीशु का जीवन मेरे अंदर है।
मेरे सर पे परमेश्वर का महिमा का ताज है। मुझे बस स्वर्गदूतों से कुछ कम बनाया गया है, मुझे परमेश्वर से कुछ कम बनाया गया है। परमेश्वर मेरे अंदर रहते हैं। क्या आप लोगों को अपनी कीमत समझ में आ रही है? आपको परमेश्वर ने खरीदा है, आपको परमेश्वर ने प्यार किया है। क्योंकि वो आपसे प्यार करना चाहते थे, इसलिए उन्हें आपको खरीदना पड़ा दुष्ट के किंगडम से, उसके राज्य से, क्योंकि दुष्ट का अधिकार था आपके ऊपर। तो परमेश्वर ने यीशु मसीह को भेजा ताकि वो आपको खरीद लें, और यीशु मसीह ने आपके लिए दाम चुकाया और अब आप परमेश्वर के हैं, उनकी संतान हैं, और आपको अपने कंधों को चौड़ा करके चलना है, प्यार में चलना है, दीनता में चलना है। और पता है, जब आपको अपनी कीमत समझ में आ जाएगी, आप कभी भी जलन नहीं रखेंगे। आपको किसी से जलन होगी नहीं। आप कहेंगे भाई तुम भी अच्छे हो, तुम्हारे अंदर ये क्वालिटीज, हाँ बहुत अच्छी चीजें हैं तुम्हारे पास, ये भी अच्छा है वो भी अच्छा है, पर परमेश्वर ने मुझे भी बड़ा वैल्यूएबल बनाया, मेरी भी कीमत है, मैं भी खास हूँ। कुछ लोग आपकी कीमत कहेंगे तुम्हारी कीमत बिल्कुल बेकार है, कहना नो, जो आपकी कीमत है मैं उसका आदर करता हूँ, लेकिन मैं भी कीमती हूँ, मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता आप मेरे बारे में क्या कह रहे हैं, और मैं कीमती हूँ। इसलिए सबसे अच्छी बात जो होगी, जो लोग अपनी कीमत को समझ जाते हैं वो कभी भी अपने आप को किसी के साथ कंपेयर नहीं करते, इसीलिए जलन नहीं करते, और वो कभी भी किसी की तरह नहीं बनना चाहते। हाँ, वो कुछ लोगों से प्रेरित होंगे, मुझे ना मेरे पास्टर की तरह प्रार्थना करना सीखना है, बड़े मन से करते हैं। वो कह सकते हैं मुझे, अ, एस्तर की तरह फास्ट करना सीखना है, वो दर्द चाहिए मुझे, मुझे यीशु मसीह जैसा प्रेम रखना है, मुझे यीशु मसीह जैसा चंगाई करनी है, वो सब ठीक है, लेकिन कभी भी किसी के साथ कंपेयर करके अपने आप को कम नहीं आंकेंगे कि मुझ में कोई कमी है। आप समझ रहे हैं? दूसरी बात, आपके अंदर से सारी ही, हीन भावना निकल जाएगी, क्योंकि आपको समझ में आएगा भाई जो श्रेणी मेरे पिता परमेश्वर की है, जो श्रेणी मेरे यीशु मसीह के, वो ही श्रेणी मेरी है, एक ही क्लास के हैं। अब आप बताइए, जब आप कहीं घूमने जाते हैं और आपका पूरा परिवार जाता है, तो मम्मी पापा कहेंगे भाई ऐसा है, तुम छोटे छोटे बच्चे हो हमारे 2-3-4 साल के, तुम्हें तो हम जनरल कंपार्टमेंट में रखेंगे, लेकिन हम लोग फर्स्ट क्लास में ट्रैवल करेंगे। क्या कभी ऐसा होता है जहां मम्मी पापा रहते हैं, जो भी क्लास उनकी होती है उसी क्लास में बच्चे रहते हैं और सारा परिवार एक साथ जाता है, करेक्ट? तो आपको हीन भावना रखने की क्या जरूरत है? आप गॉड की क्लास में चलते हैं। जब आपके घर में गेस्ट आते हैं तो वो तो ड्राइंग रूम तक ही आते हैं ना, आपकी किचन में तो नहीं आके बैठ जाते।
लेकिन जो आपका अंदर, घर के अंदर जो खाने की जगह है, वहां पर तो आप अपने मम्मी पापा के साथ ही बैठते हैं ना, या अपने बच्चों के साथ ही बैठते हैं, या आपका पलंग है, आप सारी दुनिया को बाहर खाना खिला देते हैं कि भाई सब बाहर बैठक में बैठे हैं। लेकिन जब घर के अंदर बैठते हैं, मम्मी पापा बच्चे अपने पलंग पे आलती पालती मार के, पंखे के कूलर चला के ठंडे में एक साथ बैठते हैं, क्योंकि वो परिवार की जगह है और बड़ा अच्छा लगता है अपने परिवार के साथ बैठना। तो जहां मम्मी पापा बैठते हैं वहीं पे बच्चे बैठते हैं। तो आपको आज समझना है, आप नीचे नहीं हो, आप बराबर में हो परमेश्वर के। और ये पहले आपको सोच में समझना पड़ेगा। हाँ, हो सकता है कुछ लोग महलों में रहते हैं, कुछ लोग मकानों में रहते हैं, कुछ लोग झोपड़ी में रहते हैं, लेकिन उनको अपना दृष्टिकोण बदलना है। हो सकता है कि आप कहीं पे नौकर हैं, आप झाड़ू पोछा बर्तन करते हैं। हो सकता है कि आप मालिक हैं जो लोगों को अपने पास रखते हैं, और उनको पुराने जमाने में ये था ना कि दास लोगों को रखा जाता था, लेकिन बाइबल बताती है जो झाड़ू पोछा करते हैं परमेश्वर की नजरों में, परमेश्वर यीशु मसीह में आने के बाद वो आजाद हैं, वो किसी के दास नहीं, वो परमेश्वर के अंदर आजाद हैं। तो मतलब जो नौकर है वो प्रभु के सामने आजाद है और बेटा है, जो मालिक है वो प्रभु का बंधुआ स्लेव है। सब बराबर हैं, यीशु मसीह में सब बराबर हैं। तो हम कहाँ रहते हैं, किस शहर में रहते हैं, कितनी हमारे घर की तनख्वाह है, उससे फर्क नहीं पड़ता। हमारी जो समझ है परमेश्वर की और जो हमारा रिश्ता है परमेश्वर का, वो हमें फर्क करता है। तो कोई छोटा नहीं, कोई बड़ा नहीं, यीशु मसीह की सामर्थ के द्वारा सब बराबर हैं। तो इसीलिए अपने अंदर की हीन भावना निकाल दो। हमारे चर्च में एक लेडी आई और उन्होंने हमें गवाही दी कि वो बहुत डरी हुई थी, उनको कई चीज़ों से डर लगता था, उन्हें लगता था कि मैं तो सबसे कमज़ोर हूँ अपने ऑफिस में। लेकिन जब वो परमेश्वर की स्तुति गान कर रही थी, वर्शिप कर रही थी, उस वक्त परमेश्वर ने उन्हें छुआ और उनके अंदर से सारी हीन भावना और मैं कम हूँ निकल गया, सारा डर निकल गया और उन्हें सामान्य लगने लगा। क्योंकि ये सिर्फ दुष्ट की चाल है, वो चाहता है कि सब लोग अपने बारे में छोटा सोचें, आप छोटे नहीं हैं। आमीन। हम लोग एक वचन देखें, पहला यूहन्ना उसका चौथा अध्याय और चार आयत, वहां पे क्या लिखा है? हे बालकों, तुम परमेश्वर के हो और तुमने उन पर जय पाई है, क्योंकि जो तुम में है उसने जो संसार में है उससे बड़ा है। इंग्लिश में, He who is in you is greater than he who is in the world. इस दुनिया में कोई भी है जो आपके बाहर है, वो परमेश्वर यीशु के सामने सर झुकाता है और आपको हीन भावना रखने की आज के बाद जरूरत नहीं है। एक और बात, आपको हमेशा डर लगा रहता है, मैं कुछ गलत करूंगा, मुझसे कुछ गलत हो जाएगा, कैसे होगा, मैं हार जाऊंगा, कुछ तो गड़बड़ है। वचन बोलता है यशायाह नबी की पुस्तक 41 चैप्टर के 10 में ऐसा लिखा है, मत डर क्योंकि मैं तेरे संग हूं, इधर उधर मत ताक क्योंकि मैं तेरा परमेश्वर हूं। और आगे लिखा है, मुझे ये वाली वर्स बहुत अच्छी लगी, 14। कई दफा आप और मैं अपने आप को कीड़े के समान समझते हैं, हम सोचते हैं हम तो कीड़ा हैं। कुछ लोग कहते हैं तुम कीड़े पड़े, तुम्हें कीड़े बोलते हैं ना ऐसे लोग। आप उस बात को रिजेक्ट करिए, अभी रिजेक्ट करिए। कितने भी लोगों ने आपसे ऐसे बोला, आपको हे परमेश्वर यीशु के नाम से हम इस बात को रिजेक्ट करते हैं। जितने लोगों ने हमारे ऊपर ये शब्द बोला है उसको डिस्ट्रॉय करते हैं, क्योंकि आपने वचन में बोला है। एक कीड़े सरीक याकूब, हे इज़राइल के मनुष्य मत डर, यहोवा की ये वाणी है, मैं तेरी सहायता करूंगा, इज़राइल का पवित्र तेरा छुड़ाने वाला है। आज के बाद कभी भी कोई आपको तुच्छ जाने, आपके बारे में उल्टा सीधा बोले, आपको उस बात को नहीं मानना है। आपकी कीमत है, आप आज का इज़राइल हैं। परमेश्वर आपकी वैल्यू को बहुत बड़ा समझते हैं। और जब आपको अपनी वैल्यू समझ में आ जाती है ना, आपको पता चलता है मेरी पहुंच कहाँ कहाँ है, मेरे दोस्त कौन है। बाइबल बताती है कि परमेश्वर आपके दोस्त के समान है। यशायाह नबी की पुस्तक उसका 41st चैप्टर का वर्स 8 देखते हैं, वहां लिखता है,
हे मेरे दास इज़राइल, हे मेरे चुने हुए याकूब, मेरे मित्र अब्राहम के वंश।
वाओ, गॉड आपको मित्र कह रहे हैं। आपकी तो दोस्ती ना ऊंचे लोगों के साथ है। गॉड आपके मित्र हैं, मित्र। हिम्मत रखिए और स्माइल करिए। और परमेश्वर आपके अंदर एक नया साहस भी डालते हैं। और यशायाह नबी की पुस्तक में लिखा है चैप्टर 40 वर्स 29, वह थके हुए को बल देगा और शक्तिहीन को बहुत सामर्थ देता है। तरुण तो थकते हैं, श्रमित हो जाते हैं और जवान ठोकर खा के गिरते हैं, परंतु जो यहोवा की बाट जोते हैं वे नया बल प्राप्त करते जाएंगे। वे उकाब के समान उड़ेंगे, वे दौड़ेंगे और श्रमित ना होंगे, चलेंगे और थकेंगे नहीं। आमीन। आपको कोई ओवरटेक नहीं कर सकता, आपको कोई परेशान नहीं कर सकता। आप परमेश्वर के बच्चे हैं। बल रखिए, स्मार्टली चलिए, आप खुदा के लोग हैं, सीधे हो जाइए, स्टैंड टॉल, अपने शोल्डर्स को स्क्वायर करिए, सामने देखिए, आपका एक बहुत अच्छा भविष्य आपका इंतजार कर रहा है और नई नई चीजें आपके लिए। लोग डरे हुए हैं आगे क्या होगा। अन्य जाति के लोग तो हमेशा ही डरे रहते हैं, और हमारे घर में एक लेडी काम करती थी, तो हमेशा चिंता में, पैसे जोड़ रहे, पैसे जोड़ रहे, क्यों पैसे जोड़ रहे थे, क्या प्रॉब्लम है, मैं विधवा हूँ, कल को मेरी बेटी की शादी होगी, उसके लिए बर्तन चाहिए होंगे। बेटी की उम्र क्या है? सात साल, और बर्तन पे बर्तन, बर्तन पे बर्तन, और पूरे गांव में जो उनकी झोपड़ी है उसके अंदर एक बक्सा है और उसके अंदर बर्तन पे बर्तन है, और उनका क्या होगा। और हम बहुत हंसे, मतलब मनुष्य डरा हुआ है। फिर जब उसको यीशु मसीह के बारे में समझाया, अब देखो भाभी जी मुझे कोई डर नहीं लगता है। मैंने कहा और वो जो तुम्हारे बर्तन पड़े उसका क्या होगा? नहीं, अब मैं बर्तन जमा नहीं करती हूँ, यीशु मसीह ने मुझे अच्छे अच्छे से संभाल लिया, मेरे बच्चों को संभाल लिया, सब इतना अच्छा हो रहा है, वो ही मेरे बच्चों की शादी करेंगे, मुझे पूरा भरोसा है, और आप भी तो हो ना। <laughs> तो मेरी जरूरत नहीं पड़ेगी, यीशु मसीह काफी है, सबके लिए यीशु मसीह काफी है। वो हमारे बच्चों का सब कुछ बहुत अच्छा करेंगे। जब मेरे बच्चों के लिए मेरे पास कुछ भी नहीं था, मेरे लिए कौन आया करने के लिए? यीशु मसीह। तो ऐसा लगता है कि कोई आएगा, वो एक चमत्कारी ढंग से आएगा, मेरे लिए कुछ करेगा, आपके लिए कुछ करेगा, बस यीशु मसीह काफी है, वो हमारे साथ हैं। इसलिए आज के बाद ना अपनी कीमत कम नहीं करनी। प्रॉमिस करिए मुझे, प्रॉमिस करिए, आपका फ्यूचर बहुत वंडरफुल है, ऑसम है, क्योंकि गॉड आपके फ्यूचर में जा चुके हैं, उन्होंने फ्यूचर में अच्छी अच्छी बातें लिखी हैं। आप बताइए, आप दुष्ट माता पिता हो करके अपने बच्चों के लिए अच्छी अच्छी चीजें करना जानते हैं, तो पिता परमेश्वर क्या आपके लिए बुरा बुरा फ्यूचर लिख के रखा है उन्होंने? सारी बुरी बातें मैं अपने लोगों के लिए करूंगा? कभी नहीं, कभी नहीं। जब आप अपने बच्चों के बारे में बुरा सोच नहीं सकते, ऑफ कोर्स गलतियां करते हैं, हम उन्हें मारते हैं, कभी-कभी नाराज हो जाते हैं, लेकिन मन की गहराई में अपने बच्चों का भला सोचते हैं, तो आपके पिता ने आपके लिए बहुत अच्छा फ्यूचर रखा हुआ है, क्योंकि आप बहुत इंपॉर्टेंट है, आपकी कीमत है, आपके बच्चों की कीमत है, आपके उठने बैठने की कीमत है, आपके काम की कीमत है, क्योंकि आप यीशु मसीह के लहू के द्वारा खरीदे गए हैं, आप कीमती हैं। और आज के बाद आप अपनी वैल्यू को कभी नहीं भूलेंगे। वायदा करिए मुझे, आपको आत्मसम्मान करना है, अपना कॉन्फिडेंस में चलना है, साहस में चलना है, नए और बड़े काम सोचिए, आप सब कुछ कर सकते हैं क्योंकि प्रभु आपके साथ हैं और आप हारेंगे नहीं। हिम्मत करिए, परमेश्वर की सोच रखिए, आप हारेंगे नहीं। पिता परमेश्वर आपके साथ है, यीशु मसीह आपके साथ है, और यीशु मसीह के जाने के बाद एक गिफ्ट पवित्र आत्मा जी आपके साथ हैं। मैं आशा करती हूँ आज के संदेश ने आपको बहुत एनकरेज करा है। I bless you people of God. And आइए हम लोग अपनी आंखों को बंद करें। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, मैं धन्यवाद करती हूँ इस संदेश के लिए, इस ज्ञान के लिए, इस हेल्प के लिए। Thank you Holy Spirit, आप कितने प्यारे हैं ना, इतनी प्यारी प्यारी बातें सिखाते हैं हमें। We honour you Holy Spirit. प्रभु, जितने लोगों ने आज सुना, आज वो खड़े हो जाएं, आग के समान खड़े हो जाएं, आपकी आग उनको छुए और सारी गलत सोच को बर्न कर दे, जला दे और अपनी नई सोच आप उनके अंदर डाल दीजिए और ये बड़े बड़े काम करने वाले बन जाएं और हमेशा आनंद में रहें, अपनी इज्जत करें, अपनी कीमत समझें और जो खुद की इज्जत करता है वो दूसरों की भी इज्जत करने पाता है। I bless your people in Jesus name. यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। इसी के साथ मैं इस एपिसोड को खत्म करती हूँ। मैं आशा करती हूँ कि आपको बहुत वैल्यू मिली होगी। हमसे बने रहिए। धन्यवाद। Praise the Lord.
धन्यवाद हमें आज ज्वाइन करने के लिए। हमें आशा है कि पास्टर आशिमा जी के आज के मैसेज को सुनकर आपके दिल को बहुत शांति मिली होगी। आप अपना फीडबैक हमसे ज़रूर शेयर करें। आप nine eight one zero five eight five double zero three इस नंबर पर WhatsApp या एसएमएस करके अपना अनुभव हमसे बांट सकते हैं। आप पास्टर आशिमा जी से और अच्छी बातें सीखने के लिए हमारे YouTube चैनल पर जाकर देख सकते हैं। हमारे YouTube चैनल का नाम है रेडियंस ऑफ क्राइस्ट चर्च। आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको अपडेट्स मिलते रहें। आइए अब मिलते हैं अगले शनिवार सुबह साढ़े नौ बजे। धन्यवाद। जय मसीह की।